Hello students, this is Prachi, welcome to our channel. आज हम करने वाले हैं class 9 चैप्टर थर्ड का एग्जाम्पल्स। सारे के सारे एग्जाम्पल्स इसी वीडियो में कवर होंगे। अगर आपको कोई पर्टिकुलर example देखना है तो उसके लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर उस example की टाइम स्टैम्प पर आप क्लिक कर सकते हो और आपका example वहीं से स्टार्ट हो जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं विद example 3.1। सबसे पहले आपके पास calculate the relative molecular mass of water. तो सबसे पहले मॉलिक्यूलर मास क्या होता है? मॉलिक्यूलर मास का मतलब क्या है? मॉलिक्यूल का मास। इसके लिए आपको सबसे पहले एटॉमिक मासेस लर्न होने चाहिए। आई होप आपने वो टेबल अभी तक लर्न कर ली होगी। Let me show you once. तो टेबल है आपकी ये, जो मैं आपको स्टार्टिंग से हर वीडियो में बताती आ रही हूँ कि आप लोगों को ये टेबल लर्न करनी है। यहाँ है atomic number, element, symbol, atomic masses. तो ये एटॉमिक मासेस कई क्वेश्चंस में आपको गिवन होते हैं और कई क्वेश्चंस में गिवन नहीं होते हैं, तो आप लोगों ने ये लर्न करना है। अभी तक नहीं किया तो एक बार ज़रूर इसको लर्न करें सो that आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम ना हो। चलिए, वाटर, वाटर का फॉर्मूला क्या होता है? We know that H two O, right. तो मुझे इसका मॉलिक्यूलर मास निकालना है, तो कैसे निकालते हैं? सबसे पहले मैं लिख रही हूँ वाटर का formula, that is H two O. अब मैं इसको सॉल्व करने वाली हूँ। सबसे पहले देखो H कितने हैं, 2 हैं, तो 2 बाहर, ब्रैकेट, ब्रैकेट के अंदर हाइड्रोजन का एटॉमिक मास कितना है, 1। फिर आगे जा रहे हैं हम ऑक्सीजन पे, क्या लगेगा बीच में, प्लस, और O, ऑक्सीजन कितनी है यहाँ पर, 1 ऑक्सीजन है, इसके साथ कुछ और तो नहीं लगा हुआ, ब्रैकेट, ऑक्सीजन का एटॉमिक मास कितना होता है, 16। बस अब हमने इसको सॉल्व कर लेना है। अब 18 आ चुका है, आप यहाँ पर ए एम यू भी लिख सकते हो और ओनली 18 यू भी लिख सकते हो। दोनों का ही मतलब क्या है, इसका मतलब यूनिट, ये हो गया एटॉमिक मास यूनिट, राइट। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। सेकेंड है आपके पास calculate molecular mass of H N O three. H N O three हमने लास्ट वीडियो में फॉर्मूलाज बनाना शुरू किया था। अभी तक अगर आप लोगों ने वो फॉर्मूला मेकिंग वाली वीडियो नहीं देखी है तो आई सजेस्ट एक बार जरूर देखें, जो आपके लिए बहुत बेनिफिट रहेगी। अगर आप लोगों ने अब फॉर्मूला बनाना सीख लिया तो टेंथ में भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो ये होती है आपके पास हाइड्रोजन नाइट्रेट, तो this is H N O three. चलिए इसके मॉलिक्यूलर मास कैलकुलेट करते हैं। यहाँ देखो H कितने हैं, यहाँ पर सिर्फ एक H है, तो 1 ब्रैकेट हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर 1 प्लस, क्योंकि हमने नेक्स्ट पे जंप करना है, तो नाइट्रोजन यहाँ कितने हैं बच्चे, ध्यान से देखो, यहाँ पर ऑक्सीजन यहाँ 3 है, नाइट्रोजन 3 नहीं है, नाइट्रोजन तो सिर्फ आपके पास एक है, ठीक है, तो 1 ब्रैकेट में नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर 7 और एटॉमिक मास, हम यहाँ पर नंबर नहीं लिखते, हम मास की बात करते हैं, तो नाइट्रोजन का एटॉमिक मास कितना होता है, 14 प्लस, अब ऑक्सीजन कितने हैं यहाँ पर, 3 ऑक्सीजन का एटॉमिक मास we know 16, calculate कर लेते हैं, ये हो गया 63 mu. This is your answer. चलिए नेक्स्ट चलते हैं example 3.2। Calculate the formula unit mass of C A C L two. यहाँ पर देखो मॉलिक्यूलर मास था, यहाँ फॉर्मूला यूनिट मास है। देखो बात वही है, मॉलिक्यूल भी यही है, फॉर्मूला भी यही है, इसको हम मॉलिक्यूल भी बोल सकते हैं, तो हम इसको बिल्कुल इसी तरह ही कैलकुलेट करते हैं। सिर्फ बात कितनी आ जाती है, यहाँ पे हम मॉलिक्यूल बोल देते हैं, यहाँ हम इसको फॉर्मूला बोल देते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ अगर हम बात करें तो कैल्शियम, कैल्शियम कितने हैं, 1, तो 1 ब्रैकेट में कैल्शियम का एटॉमिक मास वो कितना होता है, 40। मैं बार बार बोल रही हूँ, आप लोग एटॉमिक मासेस लर्न कर लीजिए। नेक्स्ट क्लोरीन, क्लोरीन यहाँ पर प्लस लग जाए, लग जाएगा और कितने हैं, 2 है, तो क्लोरीन का मास जो होता है वो हमने पढ़ा था 35, लेकिन most of the time atomic mass जो होता है क्लोरीन का आपको गिवन होता है 35.5 यूज़ करना होता है आपको, ठीक है। तो हम यहाँ यूज़ कर रहे हैं 35.5। इसके पीछे एक लॉजिक है, जो लॉजिक हम पढ़ेंगे फोर्थ चैप्टर में। वैसे इसका मास होता है 35, ठीक है, या 37, ये दो मासेस होते हैं, लेकिन हम यूज़ करते हैं 35.5। इसका जो लॉजिक है वो हम पढ़ेंगे चैप्टर फोर्थ में, वेरी इंटरेस्टिंग। चलिए आगे पढ़ते हैं। ये हो गया 40, ये हो गया 71, कैलकुलेट कर लेंगे, ये आ गया triple one mu. This is your answer. चलिए करते हैं example 3.3। तो एग्जाम्पल थर्ड है आपके पास, calculate the number of moles. ये तो मोल कॉन्सेप्ट में से आ गया है ना, तो मोल कॉन्सेप्ट भी हमने पी-, पढ़ा था लास्ट वीडियो में। अभी अगर अब तक आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी है तो आज जस्ट एक बार जरूर देखें। मैंने उस वीडियो में आप लोगों को मोल्स के बारे में बताया था और इस वीडियो में मैं इन ब्रीफ आपको समझा रही हूँ क्या होता है। मोल कॉन्सेप्ट के न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करने के लिए हमारे पास मेनली दो फॉर्मूलाज होते हैं। ये भी नंबर ऑफ मोल्स है, ये भी नंबर ऑफ मोल्स है। इसका फॉर्मूला होता है एक तो मास से और एक होता है नंबर से। सबसे पहले मास, मास की अगर मैं बात करूं तो ये होता है आपको given mass, small M is given mass and capital M होता है आपके पास मॉलिक्यूलर मास। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि अगर जैसे मैंने आपको पहले भी example लेकर समझाया था, अगर आपके पास थाउजेंड के जी का कोई सामान है, थाउजेंड के जी के पैकेजेस आपके पास पड़े हुए हैं, राइट, और आपके पास एक पैकेट का जो वेट है वो हंड्रेड के जी है, तो आपने उसको क्या कर दिया, टोटल मास को डिवाइड कर दिया एक के मास से, कैंसिल करके हमने देखा कि हमारे पास कितने पैकेट बनते हैं, टेन पैकेट बनते हैं। तो ऐसे ही नंबर ऑफ मोल्स कैलकुलेट करने के लिए टोटल अमाउंट में आपके पास कितना सब्सटेंस पड़ा हुआ है डिवाइड बाय एक मॉलिक्यूल का कितना मास है, तो आपके पास कैंसिल होकर नंबर ऑफ क्या आ जाएंगे, मोल्स आ जाएंगे। सिमिलरली यहाँ अगर हम बात करें, यहाँ मैंने आपको बताया था वन मोल होता है इसके बराबर, जैसे कि मैंने कहा था कि जैसे वन डजन, वन डजन होते हैं कितनी क्वांटिटी होती है? ट्वेल्व क्वांटिटी होती है। ऐसे ही वन मोल इतनी क्वांटिटी होती है। ये एवोगैड्रोस एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने ये नंबर डिस्कवर किया था और स्पेशली उन्होंने बोला था कि ये हम यूज़ करते हैं सिर्फ Atoms के लिए या Molecules के लिए या इलेक्ट्रॉन्स, पार्टिकल्स, इन सब चीज़ों के लिए। हम डेली लाइफ में तो इतना बड़ा नंबर यूज़ नहीं कर सकते, ऑब्वियसली नहीं कर सकते। अब यहाँ इस नंबर को क्या मतलब है, उन्होंने बोला एक मोल में इतना बड़ा नंबर होता है, ठीक है। तो ये क्या है, नंबर ऑफ पार्टिकल्स, ये हो गया एक मोल में कितने, अ, कितने पार्टिकल्स हैं, राइट। तो टोटल नंबर डिवाइड बाय एक का नंबर कैंसिल करके हम क्या निकाल सकते हैं, नंबर ऑफ मोल्स निकाल सकते हैं। जैसे यहाँ पे example लेकर मैंने आपको बताया था कि मान लीजिए एक बुक की कॉस्ट है टू हंड्रेड, वैसी वन मोल की इतनी वैल्यू हो गई, कितनी बुक्स आएँगी हज़ार रुपये में, तो आपने हज़ार में डिवाइड कर दिया दो सौ, क्या हो गया आपके पास फाइव बुक्स आ गई। वही टोटल नंबर ये, मतलब इतना अमाउंट हमने इतने हो गए थाउजेंड रुपीज़ डिवाइड बाय एक की कॉस्ट टू हंड्रेड, यानी कि एक मोल की कॉस्ट ये आ गई, कैंसिल करके आपके पास नंबर ऑफ मोल्स आ गए। तो याद से आपको ये चीज़ें याद रखनी है। ये होता है ग्राम्स में, ये होता है ए एम यू या फिर ओनली यू, ये होते हैं Atoms, Molecules, पार्टिकल, साइंस कुछ भी, और N naught, N naught is Avogadro's number, ये वाला। चलिए अब करते हैं इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल्स। तो सबसे पहले की अगर बात करूं मैं इसकी, मुझे कैलकुलेट करनी है नंबर ऑफ मोल्स, यानी कि स्मॉल एन फाइंड करना है, राइट। 52 ग्राम, ग्राम है तो यानी कि देखने से मुझे पता चल रहा है मुझे स्मॉल एम दिया हुआ है। क्यों? क्योंकि स्मॉल एम ही ग्राम्स में होता है, देख सकते हो, given mass small m in grams, तो ये स्मॉल एम दे रखा है आपको 52 ग्राम ऑफ हीलियम। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं एन की और एम की, इससे रिलेटेड मेरे पास पहले वाला फॉर्मूला था, कौन सा था, N equals to M by M, ये वाला फॉर्मूला था। अब ये एम क्या होता है, molecular mass, molecular mass of helium, किसकी बात कर रहे हैं हम, हीलियम की। तो हीलियम का एटॉमिक मास कितना होता है, फोर म्यू। वही आप देख रहे हो बार बार वो टेबल में जो मॉलिक्यू, बार बार टेबल में वो जो एटॉमिक मासेस यूज़ हो रहे हैं वो बार बार यूज़ हो रहे हैं, इसीलिए मैं बार बार आप लोगों को बोल रही हूँ कि वो जरूर लर्न करें। तो एम, एम है आपके पास फिफ्टी टू, कैपिटल एम है आपके पास फोर, कैंसिल कर दिया, ये कितना आ जाएगा थर्टीन मोल्स, सिंपल। चलिए इस पे चलते हैं। इसके लिए भी क्या कैलकुलेट करना है, नंबर ऑफ मोल्स कैलकुलेट करनी है। अब दिया क्या हुआ है, this number of helium atoms, atoms, तो Atoms के लिए क्या था, यहाँ पे मास की बात नहीं हो रही है, यहाँ Atoms की बात हो रही है, ये चीज़। तो ये क्या दे रखा है आपको, कैपिटल एन दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, ठीक है, चलिए अब इससे रिलेटेड तो मेरे पास फॉर्मूला है ही। कौन सा फॉर्मूला होता है इससे related? Next formula N by N naught, ये वाला फॉर्मूला है, वैल्यूज पुट कर देते हैं। अब देखो एन नॉट क्या होता है, एवोगैड्रोस नंबर। एवोगैड्रोस नंबर मुझे ऑलरेडी पता है, दैट इज अ कांस्टेंट, ये होता है नंबर। अब टेन की पावर ट्वेंटी थ्री, ये पूरा कैंसिल, इसको इससे कैंसिल करेंगे तो क्या आएगा, टू। तो नंबर ऑफ मोल्स कितने आ गए, टू। तो इन शॉर्ट अगर बात करें तो एन के दो ही फॉर्मूले हैं, एक मास वाला और एक नंबर वाला। बस आपको देखना है क्या गिवन है और कैसे फाइंड करना है। चलिए करते हैं example 3.4। तो example 3.4 है calculate the mass of the following. एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगी, मास ये जो उन्होंने बोला होता है ना कैलकुलेट द मास, ये होता है आपका ग्राम्स के लिए। अगर आपको पता होता कि मॉलिक्यूलर मास अगर पूछा गया, क्योंकि मास भी हमने दो पढ़े हैं, एक नॉर्मल मास गिवन मास जो ग्राम्स में होता है और एक होता है मॉलिक्यूलर मास। तो अगर आपको ना पता चले कि कौन सा मास है तो आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि कभी भी फॉर्मूले में ये चीज़ आ जाती है क्वेश्चन में कि फाइंड द मॉलिक्यूलर मास, तो आपको वो फाइंड करना है। अदरवाइज नॉर्मल पूछा गया फाइंड द मास तो आप वो ग्राम्स वाला ही सॉल्व करेंगे। चलिए फर्स्ट करते हैं, हमें ये मास निकालना है यानी कि स्मॉल एम निकालना है। क्या दे रखा है, 0.5 मोल ऑफ N2 गैस, 0.5 मोल यानी कि क्या दे रखे हैं, नंबर ऑफ मोल्स दे रखे हैं, n equals to 0.5 of N2 gas, N2 gas ये निकालना है, ये दे रखा है। मेरे पास फॉर्मूला क्या होता है, n equals to M by M। ये क्या है, मॉलिक्यूलर मास। अगर ये चीज़ मेरे पास है, ये चीज़ मैं फाइंड कर लूँ क्योंकि ये चीज़ मेरे को दे रखी है, तो मैं क्रॉस मल्टीप्लाई करके इसकी वैल्यू निकाल सकती हूँ बिल्कुल। तो M molecular mass of N two, N two मतलब कि नाइट्रोजन गैस है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो मॉलिक्यूलर मास, वैसे तो एन यहाँ पे कितने हैं, टू ब्रैकेट में, एन का एटॉमिक मास कितना होता है, फोर्टीन, तो ये कितना हो गया, ट्वेंटी एट म्यू। ठीक है, बस वैल्यू पुट करनी है इसके अंदर, सॉल्व कर देना है हमने। तो ज़ीरो पॉइंट फाइव ये हो गया एन की वैल्यू, एम फाइंड करना है, ये वाला एट, क्रॉस मल्टीप्लाई, पॉइंट हटाया, टेन, टू कैंसिल फोर्टीन, तो एम कितना आ गया फोर्टीन, और यूनिट्स क्या लगाएंगे, ग्राम्स, तो हमें मास निकालना था। सिमिलरली सेकंड के लिए ध्यान से देखो क्या करना है, 0.5 मोल ऑफ एन Atoms, यहाँ पर देखो एन टू गैस था तो मैंने टू थे नाइट्रोजन तो टू मल्टीप्लाई किया था फोर्टीन के साथ, यहाँ सिर्फ एन Atoms है, ठीक है, तो यहाँ के लिए एम ऑफ एन कितना आ जाएगा, सिर्फ फोर्टीन। ठीक है, सॉल्व करके दिखाती हूँ, वही एम निकालना है आपको, एन दे रखा है ज़ीरो पॉइंट फाइव और एम ऑफ एन Atoms कितना होगा, one into fourteen, that is fourteen mu. फिर से वही फॉर्मूला लगाएंगे, N equals to M by M, solve कर लेते हैं।
एम निकालना है, ये एम आ गया 14, क्रॉस मल्टीप्लाई, तो एम कितना आ गया 7 ग्राम्स। दैट्स इट। चलिए थर्ड करते हैं। थर्ड में आपको दे रखा है 3.011 10 raised to power 23 number of N atoms. तो ये चीज़ क्या दे रखी है आपको, याद हो तो देखो मोल्स थे तो ये दे रखा था, अब आपको नंबर ऑफ Atoms दे रखे हैं, यानी कि आपको दे रखा है कैपिटल एन, कितना दे रखा है 3.011 10 रेज़्ड टू पावर 23। निकालना क्या है, एम ही निकालना है मुझे, ठीक है। अब यहाँ पर ध्यान से देखिए, एन दे रखा है और एम निकालना है। मेरे पास तो दो ही फॉर्मूलेज हैं एन के, कौन कौन से, एक n equals to m by m और एक n equals to n by N naught. लेकिन मेरे को दिया ये हुआ है, निकालना ये, तो इन दोनों का कनेक्शन क्या बन रहा है, कुछ कनेक्शन बन रहा है? यस बन रहा है। क्या ये भी एन के इक्वल है, ये भी एन के इक्वल है, तो दैट मीन्स मैं इन दोनों को इक्वल लिख सकती हूँ, बिल्कुल, m by m equals to n by N naught, क्योंकि दोनों ही क्या निकालते हैं, मोल्स निकालते हैं, बस दोनों को इक्वल रख दिया, अब कनेक्शन बन गया। अब देखो मुझे निकालना है ये, ठीक है, मेरे पास है ये, और ये एन नॉट भी मुझे पता होता है इसकी वैल्यू क्या होती है, एन नॉट की 6.022 into ten raised to power 23। बाकी बचा क्या, सिर्फ ये। अगर मैं ये निकालूं, बाकी क्रॉस मल्टीप्लाई करके फिर मैं ये निकाल सकती हूँ। एम मॉलिक्यूलर मास किसका, एन Atoms का, ठीक है, एन Atoms का। तो क्या लिखूंगी मैं, एम ऑफ एन Atoms, यानी कि एन एक ही है तो नाइट्रोजन कितना है, 14 न्यू। सारी वैल्यूज आ गई, बस वैल्यू पुट कर देते हैं। एम के प्लेस पर एम, ये है 14, एन दे रखा है कितना, 3.011 10 raised to power 23, N naught की वैल्यू मुझे पता है। सॉल्व करते हैं इसको, इससे कैंसिल, जब मैं इसको इससे कैंसिल करूंगी कितना आ जाएगा, 2, और एम बाय 14 आ गया 1 बाई 2, क्रॉस मल्टीप्लाई, तो ये कितना आ गया आपके पास, 7 ग्राम्स, ठीक है। चलिए नेक्स्ट के लिए, नेक्स्ट अब आपके पास ये चीज़ है, अब कैसे सॉल्व करेंगे इसको, तो अब मुझे करना है ये लास्ट वन, फोर्थ, ठीक है। क्या दे रखा है मुझे, 6.022 10 raised to power 23 number of N two molecules. वही हम कर रहे थे बार बार, क्या होता था एन, कैपिटल एन क्या होता था आपके पास, या तो Atoms या Molecules या पार्टिकल्स या आयंस, यानी कि हमें दिया क्या हुआ है, कैपिटल एन दिया हुआ है। तो हम यहाँ लिख देंगे capital N equals to 6.022 10 raised to power 23, ठीक है। निकालना क्या है, वही एम निकालना है। और अभी अभी मैंने इनका कनेक्शन बनाया था एम और एन का, क्या बना था, दोनों के दोनों इक्वल, तो m by m is equal to n by N naught, ये फॉर्मूला अभी अभी बनाया था हमने, राइट। तो मेरे को निकालना है ये, मेरे पास है ये और ये भी वैल्यू मुझे पता है, मैं फिर से क्या निकालूंगी, ये निकालूंगी। Molecular mass of N two molecules, यहाँ आप देख रहे हो एन Atoms था तो सिर्फ एक था, लेकिन एन टू है तो टू से क्या करना पड़ेगा, फोर्टीन को मल्टीप्लाई, तो क्या आएगा ट्वेंटी एट ग्राम्स। ठीक है, तो ये आ गया आपके पास ट्वेंटी एट ग्राम। वैल्यू पुट कर देते हैं, ये आ गया ट्वेंटी एट, एन है आपके पास six point two two, N naught की भी यही वैल्यू होती है, पूरी वैल्यू सेम है, कैंसिल होके क्या बचा one, cross multiply, m equals to twenty eight grams. ये आ गया आपके पास मास। चलिए करते हैं example 3.5। Example 3.5 क्या कह रहा है, calculate the number of particles. Number of particles, वही हमारे पास पांच टर्म्स हैं, कौन कौन सी, यही टर्म्स हैं, वन टू थ्री फोर फाइव। अब इनमें से मुझे बताओ बोला क्या उन्होंने, क्या निकालना है हमको, ये निकालना है या ये या ये या ये या ये, ये तो मेरे पास ऑलरेडी होता है, ये तो मोल्स बोले गए हैं, ये मासेस हैं, क्या बचा आपके पास, एन, नंबर ऑफ पार्टिकल्स, यानी कि आपको कैपिटल एन फाइंड करना है। ठीक है, तो एन आपको फाइंड करना है, किसमें फाइंड करना है, सबसे पहला 46 ग्राम, आपको पता है ग्राम्स में क्या दिया होता है मास, वो भी कौन सा, स्मॉल एम वाला, तो 46 ग्राम्स, राइट। अब क्या बोला गया है, Na atoms, in Na atoms, तो सबसे पहले मुझे ये निकालना है और ये दे रखा है, अभी अभी मैंने निकाला था इन दोनों का कनेक्शन, कैसे निकाला था एक बार ध्यान से देखो। मेरे को सिर्फ दो फॉर्मूले पता है कि number of moles equals to given mass divide by molecular mass, number of moles equals to number of particles divide by number of Avogadro's number. अब ये दोनों ही नंबर ऑफ Molecules हैं, तो यहाँ से मेरे पास क्या कनेक्शन बना, m by m equals to n by N naught, क्योंकि ये दोनों ही किसके इक्वल है, नंबर ऑफ मोल्स के इक्वल है। चलिए अब ये निकालना है मेरे को, ये दिया हुआ है और ये मेरे को पता है कितना होता है, six point zero two two into ten raised to power twenty three होता है। क्या बचा, सिर्फ ये बचा, तो ये निकाल लेते हैं किसकी हेल्प से, जो चीज़ गिवन है। Molecular mass of Na atom कितना होता है, एटॉमिक मास Na का ट्वेंटी थ्री। देखो फिर से यूज हो रही है वो टेबल, ठीक है। चलिए वैल्यूज पुट करते हैं, एम की जगह पे क्या आएगा फोर्टी सिक्स, एम की जगह पे क्या आएगा ट्वेंटी थ्री, एन आपको फाइंड करना है, एन नॉट कितना होता है, ये वैल्यू होती है एन नॉट की, इसको इससे कैंसिल किया टू आ गया, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे एन इक्वल्स टू टू को मल्टीप्लाई करो इस पूरे के साथ, कितना आएगा twelve point zero four four into ten raised to power twenty three. बच्चे ना यहाँ पे एक मिस्टेक कर जाते हैं कि वो टू को इससे भी मल्टीप्लाई कर देते हैं, ऐसा नहीं होता, टू सिर्फ एक से ही मल्टीप्लाई होगा इससे और ये एज इट इज़ रहती हैं। ठीक है, चलिए ये था आपका क्या नंबर ऑफ पार्टिकल्स इसके लिए। सेकंड देखते हैं, सेकंड में क्या क्या गिवन है।
निकालने मुझे नंबर ऑफ पार्टिकल्स ही हैं, इसमें मास कितना दिया हुआ है, 8 ग्राम्स, ठीक है। फिर से वही कनेक्शन है, फॉर्मूला क्या लगेगा, यही लगेगा formula, m by N equals to N by N naught लगेगा। तो मैं एम निकाल लेती हूँ पहले, एम ऑफ किसका, O two molecule, O two, two है तो टू इंटू ऑक्सीजन का एटॉमिक मास 16, तो ये कितना होगा 32 न्यू। वैल्यूज पुट कर देते हैं, एम की वैल्यू 8, कैपिटल एम की वैल्यू 32, एन निकालना है, एन नोट की वैल्यू वी नो दैट, ये हो गया 4, क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो ये हो गया 6.022 ten raise to power 23 divide by 4 equals to N. इसको हम इससे सॉल्व करेंगे तो कितना आता है हमारे पास, 1.5055 into ten raise to power 23 equals to N. यहाँ मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगी, कई बच्चे कहते हैं, मैं इसको आंसर ना ये भी लिख सकती हूँ 1.51 ten raise to power 23 equals to N. मैंने कई क्वेश्चंस में ऐसे डायरेक्ट आंसर्स भी लिखे हुए हैं। बच्चे बोलते हैं कि मैम आपका आंसर गलत है। बच्चों ध्यान से देखो, ये राउंड ऑफ कॉन्सेप्ट होता है कि जैसे ही देखो ये वाली डिजिट जो है 5 या 5 से ग्रेटर हो तो हम पहली वाली डिजिट में 1 ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको राउंड ऑफ कॉन्सेप्ट कहते हैं, ये गलत नहीं होते हैं आंसर्स। चलिए नेक्स्ट करते हैं थर्ड वन। अब थर्ड में क्या निकालना है, निकालना तो वही नंबर ऑफ पार्टिकल्स ही है, एन ही निकालना है। दिया क्या हुआ है, 0.1 मोल एन दिया हुआ है, स्मॉल एन, यही होता है मोल, ठीक है। और ये निकालना है, इन दोनों का कनेक्शन मुझे पता है, क्या कनेक्शन होता है, n equals to N by N naught. यही दो फॉर्मूलेज होते हैं ना, एक मास में होता है, एक नंबर में होता है, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सा लगेगा, नंबर वाला लगेगा, क्योंकि ये निकालना है, ये दे रखा है हमें, ठीक है। वैल्यूज पुट कर देते हैं, एन की वैल्यू है 0.1, एन फाइंड करना है, एन नोट की वैल्यू भी हमें पता है, क्रॉस मल्टीप्लाई। अब यहाँ ध्यान से देखो, पॉइंट हटाया, क्या लग गया, 10। जब मैं इसको इससे कैंसिल करूंगी, यहाँ 1 के साथ कितनी जीरोज हैं, 23 जीरोज हैं, उसमें से एक जीरो इससे कैंसिल कर दी, क्या बच गई, 10 की पावर 22 जीरोज बच गई। तो एन कितना आएगा, 6.022 into ten raise to power 22। कितने निकालने हैं, नंबर ऑफ पार्टिकल्स बोला गया, तो हम साथ में लिख देते हैं particles. This is your answer. So that's all for this video. Next video में हम कवर करेंगे in text questions. Thank you.